Hello everyone, welcome to our channel PKP. आज इस सेशन में biology का चैप्टर टू कायिक प्रवर्धन टॉपिक है आपका, जिसको डिस्कस करेंगे, ठीक है, जो कि बोर्ड के एग्जाम एग्जाम के पर्पज़ से बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो ये कायिक प्रवर्धन, जिसको आप इंग्लिश में समझते हैं Vegetative propagation, ठीक है। तो कई तरीके से रिप्रोडक्शन होता है, सेक्सुअल, असेक्सुअल, वेजिटेटिव, ठीक है। तो यहाँ पर हम देखेंगे Vegetative propagation क्या होते हैं, ठीक है। और इससे पहले आप लोगों ने देखा ही होगा जो आपका टॉपिक था मानव जनन फर्स्ट चैप्टर में, ठीक है। तो उसमें जनन के प्रकार में हम लोगों ने देखा था लैंगिक और अलैंगिक, ठीक है। फिर उसके बाद अलैंगिक जनन की विधियां थी, ठीक है। तो विधियां में भी हम लोगों ने द्विविभाजन, बीजाणु जनन, मुकुलन, कलिका निर्माण, खंडी भवन, पुटी भवन, ये सभी कर लिया था, ठीक है। फिर नेक्स्ट टॉपिक होता है आपका कायिक प्रवर्धन, जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट हो जाता है, ठीक है। तो सबसे पहले कायिक प्रवर्धन क्या होता है हम इसको जानेंगे, इसकी डेफिनेशन को समझेंगे, कितने प्रकार के होते हैं उनको समझेंगे, किस किस चीज़ों से कायिक प्रवर्धन हो सकता है। तो अगर हम बेसिक लैंग्वेज में समझें तो आपको पता होगा कि पौधों में क्या होता है, तना होता है, पौधों में क्या होता है, बीज होता है, पत्तियां होती हैं, ठीक है। तो जब इन सभी की वजह से, ठीक है, जब इन सभी की वजह से क्या किया जाए, नए पौधे का विकास किया जाए, तो उसको हम क्या कहते हैं, कायिक प्रवर्धन कहते हैं, ठीक है। तो चीज़ें समझ आ रही हैं, तना, जड़, फूल, पत्ती, बीज, जब इन सभी चीज़ों से नया पौधा बनता है तो उसे हम क्या बोलते हैं, Vegetative propagation या कायिक प्रवर्धन बोलते हैं, ठीक है। तो ये तो हो गया हमारा बेसिक सी डेफिनेशन। बट हम इसको अगर बाई बुक पढ़ते हैं तो आपका जो डेफिनेशन होगा बनेगा, यह पौधों की महत्वपूर्ण विधि है जिसमें कुछ समय बाद नए पौधे का निर्माण होता है। इस तरह निम्न एवं उच्च श्रेणी के पादपों में मातृ पौधे के किसी भी कायिक भाग से नया पौधा बनता है। यह अलैंगिक जनन का ही रूपांतरण है, ठीक है। तो अब देखते हैं इसको। तो बेसिक डेफिनेशन अगर आपको लिखना है तो आप लिख सकते हैं कि पौधों के जो कायिक भाग होते हैं, कायिक भाग जैसे तना, पत्ती, बी, जड़, इन सभी चीज़ों से जब नए पौधे का निर्माण होता है तो उसे कायिक जनन कहा जाता है, ठीक है। तो बेसिक सी डेफिनेशन आप इसको नोट कर लीजिएगा। फिर हम देखते हैं कायिक प्रवर्धन के प्रकार क्या-क्या होते हैं। तो अगर हम बेसिकली देखते हैं तो दो प्रकार के होते हैं। तो सामान्य रूप से दो प्रकार की होती हैं जिससे नए पौधे का निर्माण होता है। कौन-कौन से होते हैं? तो फर्स्ट हम देखते हैं जो नेचुरल वेजिटेटिव होता है, ठीक है, और दूसरा होता है आर्टिफिशियल Vegetative propagation, यानी प्राकृतिक कायिक प्रवर्धन, जिसको आप बोलते हो नेचुरल Vegetative propagation और दूसरा होता है कृत्रिम कायिक प्रवर्धन, जिसको हम बोलते हैं नॉन नेचुरल या आर्टिफिशियल या मैन मेड, ठीक है, Vegetative propagation. तो ये दो तरीके के कायिक प्रवर्धन होते हैं, ठीक है। तो जो प्राकृतिक कायिक प्रवर्धन होता है ये क्या होता है, तो इसको हम डिटेल में देखते हैं। जो आपका नेचुरल Vegetative propagation होता है, यह क्रिया पौधे के कायिक भाग, कायिक भाग का मतलब जैसे वैसे वेजिटेटिव पार्ट्स जैसे तना हो गया, जड़ हो गई, पत्ती हो गया, के अंकुरण हो होकर नया पौधा बनाते हैं, ठीक है। यानी जो मातृ पौधा होगा, मातृ पौधे के तने से, जड़ से या पत्ती से नया पौधा बनाते हैं, उन्हें हम क्या कहते हैं, प्राकृतिक कायिक प्रवर्धन कहते हैं। सामान्य रूप से यह द्विवर्षीय और बहुवर्षीय पादपों में होती हैं। यह निम्न प्रकार की होती हैं, ठीक है। तो अब प्राकृतिक कायिक प्रवर्धन कितने प्रकार के हो सकते हैं, क्योंकि तने से इनका अंकुरण हो रहा है तो तनों द्वारा कायिक जनन हो जाएगा, जड़ द्वारा हो रहा है तो जड़ों द्वारा हो जाएगा, और पत्ती द्वारा हो रहा है तो पत्ती द्वारा कायिक जनन। तो इस तरीके से ये तीन प्रकार के जनन हो जाएंगे प्राकृतिक कायिक प्रवर्धन में, ठीक है। तो सबसे पहला हम देखते हैं तनों के द्वारा कायिक प्रजनन, ठीक है। जो तनों के द्वारा कायिक जनन है ये क्या हो, कैसे होता है, तो इस प्रकार का जनन भूमिगत तथा अर्धवायवीय दोनों प्रकार के तनों से होता है। इससे नए पौधे का निर्माण होता है, ठीक है। तो जो तनों द्वारा कायिक जनन होता है तो ये दोनों तरीके से, क्योंकि कुछ तने होते हैं जो भूमि के अंदर पाए जाते हैं जिसको हम बोलते हैं भूमिगत तना, और कुछ तने ऐसे होते हैं जो भूमि के ऊपर वाले हिस्से पे पाए जाते हैं उसको हम बोलते हैं अर्धवायवीय तना। जैसे बरगद का पेड़ देखा होगा आपने, उसमें कुछ इस तरीके से लटकी हुई होती हैं, वो जड़ें होती हैं, वो तने नहीं होते हैं, ठीक है। तो याद रखना कि कुछ जो ज़मीन के ऊपर हिस्से वाले तने होते हैं और कुछ ज़मीन के नीचे के हिस्से के तने होते हैं, तो भूमिगत और अर्धवायवीय दो प्रकार के तने होते हैं। तो इसी तरीके से दो तरीके के नए पौधे का भी निर्माण हो सकता है। तो भूमिगत तने से क्या-क्या निर्माण होता है, तो भूमिगत तना अगर हम देखते हैं, इसमें कक्षस्थ कलिकाएं निकलती हैं जिससे नए पौधे का निर्माण होता है। मतलब इसमें बहुत छोटी-छोटी बड्स निकलती हैं, ऐसे आंखें निकलती हैं जिनसे क्या होता है, पौधे का निर्माण होता है। जैसे आपने सुना होगा कि आपको एग्जाम्पल में दे दिया जाता है आलू। आलू क्या है, तना है, जड़ है, पत्ती है, बीज है, क्या है, ठीक है। तो आप बोलते हैं, जिसको नहीं पता होगा वो सोचेंगे इसको ज़मीन के अंदर खुदाई करके निकाली गई है, जड़ है, तो बिल्कुल गलत हो जाता है, क्योंकि आलू क्या है, ये तने का ही प्रकार है, ठीक है। तो यहाँ पर सामान्य रूप से चार प्रकार के जो भूमिगत तने होते हैं वो चार प्रकार के होते हैं। क्या-क्या होते हैं, पहला है कंद, दूसरा प्रकंद, तीसरा घनकंद और तीसरा शल्ककंद। इनके एग्जाम्पल्स बहुत इंपॉर्टेंट हैं जिन्हें आपको याद रखना है। कंद, तो अब अगर कंद का एग्जाम्पल आपको पता रहेगा आलू, तो आलू को आप सभी को जानते होंगे कि आलू का प्रोडक्शन कैसे होता है। तो जो पुरानी आलू होती हैं, जो बीज होते हैं, उनमें देखेंगे ऐसे आंखें निकल जाती हैं, ऐसे वाइट कलर का जो तना निकल जाता है उसको आँख बोलते हैं, ठीक है। इसमें आँख के द्वारा नया पौधा बनता है, ठीक है। एग्जाम्पल क्या हो जाएगा, आलू।
सेकेंड है प्राकंद, इसमें क्षैतिज वृद्धि होती है। क्षैतिज का मतलब इस तरीके से क्षैतिज वृद्धि होती है और वर्टिकल यानी कि ऊर्ध्वाधर वृद्धि ये वाली होती है, ठीक है। तो इसमें कैसी वृद्धि होती है? क्षैतिज वृद्धि होती है तथा पर्व संधियों से नए पौधे बनते हैं। यानी पर्व संधि का मतलब ऐसे देखेंगे गांठ की तरह होता है ऐसे पॉइंट पर कहीं कहीं, तो इन संधियों से ही नए पौधे बनते हैं। इसका एग्जाम्पल आप अदरक ले सकते हैं, आप इसका एग्जाम्पल हल्दी ले सकते हैं, ठीक है। तो अदरक और हल्दी किसका एग्जाम्पल है? प्राकंद का एग्जाम्पल हो जाता है। फिर आता है घनकंद, ठीक है। इसमें कैसी ग्रोथ होती है? तो इसमें वर्टिकल यानी ऊर्ध्वाधर वृद्धि होती है। इसका एग्जाम्पल याद रखना अरवी, केसर, जिमीकंद, ये सभी क्या होते हैं? घनकंद होते हैं। नेक्स्ट होता है सल्ककंद, जो इस तरीके से सल्क की तरह पैक होता है, ठीक है। तो इसमें आप देखेंगे लहसुन, प्याज, ट्यूलिप, रजनीगंधा, ये सभी किसके एग्जाम्पल हैं? शल्ककंद के एग्जाम्पल हैं, ठीक है। तो आपको ये पॉइंट्स इतने क्लियर हो गए होंगे, ठीक है, कि भूमिगत तने के द्वारा चार प्रकार के हो सकते हैं, कंद, प्राकंद, घनकंद और शल्ककंद, ठीक है। तो नेक्स्ट है हमारा अर्धवायवीय तना, ठीक है। पहला क्या था? भूमिगत तना, अब दूसरा क्या है? अर्धवायवीय तना। अर्धवायवीय तने में देखेंगे तो जो मिट्टी के बाहर होता है, ठीक है। तो इसमें दो तरीके से याद रखना आपको, इसमें कितने पॉइंट्स हो सकते हैं अर्धवायवीय तना के अगर प्रकार पूछा जाएगा तो आप कहेंगे तीन प्रकार के हो सकते हैं, जैसे ऊपरी भू अस्तारी हो जाएगा, भू अस्तारिका हो जाएगा, ठीक है, अंतः भू अस्तारी हो जाएगा और सबसे लास्ट में भू अस्तरी हो जाएगा। यानी कि चार प्रकार आपको याद रखना है अर्धवायवीय तना में, ठीक है। तो अर्धवायवीय तना का जो पहला प्रकार है वो क्या है? ऊपरी भू अस्तारी, यानी मिट्टी के बाहर क्षैतिज रूप में होता है, यानी मिट्टी के बाहर जो सतह होती है उस पर इस तरीके से होता है, इसमें जड़ें भी होती हैं और शाखाएं भी निकलती हैं, ठीक है। इसको हम बोलते हैं ऊपरी भू अस्तारी, यानी भू का मतलब जमीन, अस्तारी का मतलब अस्तर, तो जो जमीन के स्तर के ऊपर होता है, मिट्टी के बाहर होता है, क्षैतिज रूप से होता है, उसमें जड़ें और शाखाएं भी निकलती हैं, जैसे दूब घास, ठीक है। ये किसका एग्जाम्पल है? ये ऊपरी भू अस्तारी का एग्जाम्पल है। सेकंड है भू अस्तारिका, सेकंड प्रकार होता है अर्धवायवीय तना का भू अस्तारिका। यह जलोभिद होता है, यानी जल में होते हैं तथा शाखाएं जलमग्न होती हैं। इनकी जो शाखाएं होती हैं वो कैसी होती हैं? जलमग्न होती हैं। पत्तियां ऐसे निकलती हैं जिसमें नीचे जड़ें होती हैं, ठीक है, जैसे आपने जलखुम्भी देखा होगा, पिस्टिया देखा होगा, तो ठीक है, तो ये भू अस्तारिका का एग्जाम्पल हो जाता है जलकुंभी, ठीक। तो ये किसमें होते हैं? जल में होते हैं, शाखाएं इसकी जल में डूबी हुई होती हैं, पत्तियां ऐसी होती हैं कि उनके नीचे बहुत सारी ऐसे छिछली जड़ें होती हैं, ठीक है। तो ये होते हैं आपके भू अस्तारिका। थर्ड आता है अंतः भू अस्तारी। अंतः का मतलब अंदर, किसके? जमीन के अंदर। भू अस्तारी का मतलब जमीन के स्तर के अंदर, ठीक है। तो यह जमीन के अंदर होता है तथा जो शाखाएं होती हैं वो मिट्टी के बाहर निकलती हैं, जैसे पुदीना, जैसे गुलदावदी, ठीक है। तो पुदीना, गुलदावदी, इन सभी को देखा आप मिट्टी के बाहर होते हैं, ठीक है, लेकिन ये निकलते कहाँ से हैं? जमीन के अंदर से। तो ये हो जाएंगे आपकी अंतः भू अस्तारी। नेक्स्ट है भू अस्तरी।
इसमें पर्वसंधि से जड़ें और वायवीय भाग निकलते हैं, जैसे स्ट्रॉबेरी, अरवी, केला इत्यादि, ठीक है। तो ये चारों प्रकार आपको याद रहेंगे, ऊपरी भूस्तारी, भूस्तारिका, अंतःभूस्तारी और भूस्तरी, ठीक है। तो ये चार प्रकार आपको याद रखना है। तो तनों के हिसाब से आपने दो प्रकार के देख लिए, कौन कौन से देखे आपने? तो आपने देखा एक तो जो भूमिगत था और दूसरा अर्धवायवीय तना, ठीक है। तो इससे आपने चार चार प्रकार पढ़ लिए। फिर हम देखेंगे जड़ों के द्वारा कायिक जनन कैसे होता है। इसके उदाहरण निम्न हैं, जैसे शकरकंद, शतावर, डहेलिया, शीशम, एल्विजिया, मुराया, याम, ठीक है। तो ये सभी किसके एग्जाम्पल हो जाते हैं? जड़ों के द्वारा कायिक जनन से होते हैं, ठीक है। यानी कि जड़ों का मतलब होता है जो जड़ें होती हैं उनको लगाने से इस तरीके से चीज़ें मिलती हैं। फिर आता है पत्तियों द्वारा कायिक जनन, ठीक है। तो इसके उदाहरण में क्या क्या है? पत्ती, जैसे ऐसे पत्ती है मान लो, तो यहाँ से इन पत्तियों से ही नई नई फिर से पत्तियाँ निकलती हैं, नए नए पौधे निकलते हैं, ठीक है। तो जैसे आपने ब्रायोफैलम का देखा होगा, ठीक है। तो पत्तियों से ही यहाँ पर नए पौधे का विकास होता है। तो पत्तियों द्वारा कायिक जनन में सबसे इंपॉर्टेंट हो जाता है ब्रायोफाइलम, ठीक है। तो याद रखना ब्रायोफिलम, केलेंजो, अजूबा, बिगोरिया प्रजाति, ये सभी क्या हैं? पत्ती द्वारा कायिक जनन के एग्जाम्पल हैं। फिर आता है कि कायिक प्रवर्धन से लाभ क्या है, ठीक है। तो आप देखेंगे यहाँ पर इस विधि द्वारा पौधों की खराब जातियों का विकास किया जा सकता है, यानी कि कोई पौधा है उसकी जाति क्या है, खराब हो गई है, वो उस पौधे की किस्म अब नहीं मिल रही है, तो उनसे भी आप क्या कर सकते हैं, खराब जातियों का भी विकास कर सकते हैं। इस विधि द्वारा पौधे कम समय में उत्पन्न किए जा सकते हैं। कायिक प्रवर्धन विधि द्वारा पुराने पौधों के समाप्त होने से पहले ही नए पौधे उत्पन्न किए जा सकते हैं, यानी वो प्रजाति खत्म होने पर आए आप उससे पहले ही नए पौधे उत्पन्न कर सकते हैं। जैसे केला, अनानास, गुलाब, अंगूर आदि में बीज कठिनता व देरी से बनते हैं, अतः ऐसे पौधे में कायिक प्रवर्धन ही प्रजनन का एकमात्र साधन होता है। तो जैसे गुलाब का आपने देखा होगा, गुलाब की ये होती है, ठीक है, इसकी जो तना होता है यानी कि जो इसका ये डंठल वाला हिस्सा होता है, ठीक है, तो आप इसको लेते हैं, इसको कट कर देते हैं और ज़मीन पर यहाँ पर लगा देते हैं, ठीक है, तो इससे नया गुलाब हो जाता है। तो इस तरीके से याद रखना है कि ये सभी इनमें जो बीज होते हैं बहुत लेट आते हैं, जिसकी वजह से इनका कायिक प्रवर्धन के द्वारा ही प्रजनन किया जाता है। नेक्स्ट है आपका, बहुत से फलदार वृक्षों को परिपक्व होने तथा फल बनने में कई वर्ष लग जाते हैं, है ना। जैसे पेड़ होते हैं, बड़े होने में उनको फल बनने में बहुत समय लगता है, तो इस विधि से तैयार पौधे एक ही वर्ष में फल देने लगते हैं, ठीक है। तो ये है कायिक प्रवर्धन के लाभ। अभी आप इसमें और भी ऐड करना चाहते हैं, सिक्स पॉइंट आप लिख सकते हैं कि जो पौधों की उत्पत्ति होती है, यानी इसके द्वारा जो पौधे लगाए जाते हैं उनकी उत्पत्ति निश्चित होती है। पौधों की उत्पत्ति पौधों की उत्पत्ति क्या होती है? आप कहेंगे निश्चित होती है, ठीक है, निश्चित होती है। सिक्स पॉइंट आप ये नोट कर लेंगे। इस विधि में, ठीक है, किसी बाह्य साधनों पर निर्भर नहीं रहना पड़ता है, ठीक है। तो सेवन्थ पॉइंट भी आप नोट करना चाहें तो नोट कर सकते हैं कि इसमें किसी बाह्य साधन पर निर्भर नहीं होना पड़ता, ठीक, नहीं होना पड़ता, ठीक है। तो ये कुछ पॉइंट्स हैं जो आपको याद रखना है किसके बारे में, कायिक प्रवर्धन के बारे में, कि क्या उससे लाभ हैं, ठीक है, क्यों किया जाता है, इतना आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, तो इसको आप नोट कर लीजिएगा और अच्छे से याद कर लीजिएगा क्योंकि आपके बोर्ड एग्जाम के पर्पज़ से बहुत ही इंपॉर्टेंट है। सो मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में, बाय बाय, थैंक यू.